देखिए, जो हमारा कंप्यूटर में टॉपिक चल रहा था ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के, जो आपके प्रीवियस एग्जाम से पूछे गए हैं और जो पूछे जाते हैं, तो टॉपिक का नाम था कंप्यूटर एवं सूचना तकनीकी का परिचय। तो इसमें आगे क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं आज की क्लास में। तो पहला क्वेश्चन है V L S I very large scale integration प्रकार के परिपथ वाले कंप्यूटर के कंप्यूटर हैं। तो कौन सी पीढ़ी के कंप्यूटर यहाँ पर अगर बात करें तो देखिए जिसमें आपका बी एल एस आई, ठीक है, तो जिसमें माइक्रो प्रोसेसर का प्रयोग होता था, तो ये जो कंप्यूटर के प्रकार हैं तो ये आपके चौथी पीढ़ी के कंप्यूटर थे। कौन सी पीढ़ी के कंप्यूटर थे? बी एल एस आई में प्रयोग होता था चौथी पीढ़ी के कंप्यूटर। और चौथी पीढ़ी जो मानी जाती है कंप्यूटर की उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ नब्बे तक चौथी पीढ़ी मानी जाती है। तो चौथी पीढ़ी के कंप्यूटर में V L S I very large scale integration के माइक्रो प्रोसेसर का प्रयोग इसमें होता था। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए जितने भी क्वेश्चन हैं सारे इंपॉर्टेंट हैं कंप्यूटर के, और ये आपके UPSSSC का एग्जाम हो या कोई सा भी हो, सभी में आपके जितने भी क्वेश्चन बनते हैं मैं आपको यहाँ पर सारे करा दूंगा टॉपिक वाइज, और यहाँ पर जितने भी कराए हैं तो इसी प्रकार से कराए हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, डेटा प्रसंस्करण क्षमता, डेटा प्रोसेसिंग पावर के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प अलग-अलग कंप्यूटर पीढ़ियों का सही क्रम देता है? तो कौन सा क्रम है जो अलग-अलग पीढ़ियों का क्रम देता है डेटा प्रसंस्करण क्षमता के मामले में? तो यहाँ पर अगर बात करें, देखिए, तो उसके बाद डेटा प्रोसेसिंग की बात आती है तो पीढ़ियों की तो सही क्रम जो होता है, तो पहला की बात करें तो पहले पीढ़ी में डेटा, ठीक है, तो डेटा संस्करण क्षमता के संदर्भ में कंप्यूटर का जो सही क्रम होगा, जिसमें आपका डेटा प्रोसेसिंग के लिए सबसे पहले किसका प्रयोग होता है, यहाँ पर अगर बात करूँ तो वैक्यूम ट्यूब का, वैक्यूम ट्यूब का, तो वैक्यूम ट्यूब का सबसे पहले प्रयोग हुआ, वैक्यूम ट्यूब का। उसके बाद जो प्रयोग हुआ वो आपका ट्रांजिस्टर का, काय का प्रयोग हुआ? ट्रांजिस्टर का, ट्रांजिस्टर का। ट्रांजिस्टर के बाद आपका इंटीग्रेटेड चिप का, यानी कि आईसी चिप का। उसके बाद आपका वीएलएसआई का, ठीक है। उसके बाद काय का प्रयोग आपका वीएलएसआई का प्रयोग हुआ, और आपका यूएलएसआई का। तो यहाँ पे अगर बात करें तो वैक्यूम ट्यूब का पहली पीढ़ी के कंप्यूटर थे, ट्रांजिस्टर दूसरी में थे, आईसी आपके तीसरी में थे, वीएलएसआई आपके चौथी में थे। तो इसमें डाटा जैसे जैसे पीढ़ी बढ़ी तो वैसे वैसे इसमें डेटा भी बढ़ा। तो पहली पीढ़ी, दूसरी पीढ़ी, तीसरी पीढ़ी, चौथी पीढ़ी, इस प्रकार से इनका सही क्रम होगा। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं, अगले क्वेश्चन देखते हैं। वर्ष 2015 तक कंप्यूटर की पीढ़ियों का उत्पादन हुआ है। तो वर्ष 2015 तक कितनी पीढ़ी कंप्यूटर की बनी है? तो देखिए कंप्यूटर के विकास के आधार पर अब तक अब तक की बात करें तो पीढ़ियों का विकास जो है पांच पीढ़ी कंप्यूटर की हो चुकी हैं। ठीक है, तो पांचवी पीढ़ी, जो पांचवी पीढ़ी है वो आपकी 1990 से अब तक, ठीक है, पांचवी पीढ़ी अब तक है आपकी पांचवी पीढ़ी 1990 से। ठीक है, तो इस चीज़ को आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, उन्नत तकनीकी जैसे कृत्रिम बुद्धिमत्ता, क्वांटम कंप्यूटिंग आदि मुख्य रूप से पीढ़ी के कंप्यूटर के लिए थी। तो कौन सी पीढ़ी के कंप्यूटर के लिए थी अगर इसकी बात करें तो देखिए क्वांटम की अगर यहाँ पे बात करें तो ये आपकी पांचवी पीढ़ी थी। ठीक है, तो मुख्य रूप से पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटरों के लिए थी, जो आपकी कब से माना जाता है तो 1990 से पांचवी पीढ़ी मानी जाती है, 1990 से अब तक की। ठीक है, अब तक पांचवी पीढ़ी है। और इसमें कृत्रिम बुद्धिमत्ता जिसे बोलते हैं एआई, कृत्रिम बुद्धिमत्ता का मतलब होता है आपका एआई। ठीक है, तो एआई, क्वांटम कंप्यूटर आदि को इसमें शामिल किया गया है पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर में। चलिए उसके बाद आगे बात करते हैं कंप्यूटर के वर्गीकरण के बारे में। देखिए कंप्यूटर के वर्गीकरण से क्वेश्चन भी बनते हैं तो यहाँ पर उनको भी ले लेते हैं। देखिए यहाँ पर अगर बात करें डिजिटल कंप्यूटर विकसित किया गया, तो डिजिटल जो कंप्यूटर है वो आपका कब विकसित किया गया था? तो डिजिटल कंप्यूटर की अगर बात करें तो डिजिटल कंप्यूटर आप किसके द्वारा विकसित किया गया था? तो यूएसए द्वारा। तो डिजिटल कंप्यूटर का विकास यूएसए द्वारा किया गया है। और देखिए डिजिटल कंप्यूटर जो होता है इलेक्ट्रॉनिक पुल्स यानी कि बाइनरी के रूप में दिए जाते हैं, जो आपके तो यूएसए द्वारा ये विकसित किया गया था। निम्नलिखित में से कौन एक समय में कई उपयोगकर्ता को सपोर्ट करता है? तो कौन है जो कई उपयोगकर्ता को सपोर्ट करता है? देखिए यहाँ पर अगर बात करूँ तो जो सपोर्ट करता है तो इसमें आपका मिनी कंप्यूटर कई उपयोगकर्ताओं को एक साथ सपोर्ट करता है। ठीक है, तो मिनी कंप्यूटर को मिड रेंज कंप्यूटर कहा जाता है। मिनी कंप्यूटर क्या कहते हैं? तो मिड रेंज कंप्यूटर भी इसे कहते हैं, mid range computer, mid range computer. ठीक है, तो मिड रेंज कंप्यूटर भी इसे कहते हैं मिनी कंप्यूटर को, क्योंकि इसमें जो होता है माइक्रो कंप्यूटर से बड़ा होता है, मेन फ्रेम कंप्यूटर से छोटा होता है। और इसमें मिनी कंप्यूटर में मुख्य रूप से मल्टी यूजर, इसे मल्टी यूजर कंप्यूटर भी कहते हैं। ठीक है, इसे आपका मल्टी यूजर कंप्यूटर भी कहते हैं। तो यहाँ पर इसको भी नोट कर लेना, मल्टी यूजर कंप्यूटर भी इसे कहते हैं। ठीक है, तो मल्टी यूजर कंप्यूटर भी कहते हैं, जहाँ पर एक से अधिक व्यक्ति इसमें काम कर सकते हैं। तो मिनी कंप्यूटर की अगर बात करूं तो मिनी कंप्यूटर में जैसे आपका आई बी एम S, ठीक है, आई बी एम एस है, ए एस, और आपका होनीवेल है, होनीवेल 2000, होनीवेल 2000, होनीवेल 2000। तो ये कंप्यूटर हैं कुछ जो आपके मिनी कंप्यूटर में आते हैं, ठीक है, तो इनको यहाँ पर नोट कर लेना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। वर्गीकरण के अनुसार किसे कंप्यूटर नहीं कहा जा सकता है? तो इसमें से किसे कंप्यूटर नहीं कहा जा सकता है। देखिए तो यहाँ पर अगर बात करूँ पहला वर्क स्टेशन, तो ये आपका मिनी कंप्यू वर्गीकरण कंप्यूटर, तो ये आपका वर्क स्टेशन ये होता है, मिनी कंप्यूटर ये भी होता है, और आपका मेन फ्रेम कंप्यूटर ये भी होता है, ठीक है। तो mini computer, main frame computer, computer के प्रकार हैं जिनका उपयोग, देखिए तो जिनका प्रयोग अगर वर्क स्टेशन की बात करूं तो इसका प्रयोग वैज्ञानिक के रूप में, ठीक है, वैज्ञानिक करते हैं। और यहाँ पे अगर बात करूं मेन फ्रेम कंप्यूटर की, तो मेन फ्रेम कंप्यूटर का उपयोग इंजीनियरिंग उसमें होता है, ठीक है, इंजीनियरिंग में, इंजीनियरिंग के क्षेत्र में होता है। और मिनी कंप्यूटर की बात करूं तो इसका प्रयोग बैंकिंग कंपनियों के क्षेत्र में होता है, ठीक है, बैंकिंग के क्षेत्र में। तो बैंकिंग के क्षेत्र में आपका मिनी कंप्यूटर का प्रयोग होता है। लेकिन यहाँ पे अगर बात करें अबंतु की, तो अबंतु क्या है, एक प्रकार का सिस्टम सॉफ्टवेयर है, ठीक है। अबंतु क्या है आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर है, ठीक है। तो ये आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर है अबंतु, इस चीज़ को यहाँ पर नोट कर लेना, ठीक है। तो ये सिस्टम सॉफ्टवेयर है आपका अबंतु यहाँ पर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आईसी चिपों द्वारा निर्मित प्रथम डिजिटल कंप्यूटर के लिए जाना जाता है। तो आईसी चिपों द्वारा निर्मित प्रथम डिजिटल कंप्यूटर जाना जाता है। तो आईसी चिप की यहाँ पे अगर बात करूँ तो कौन सा था, तो अभी बताया था मैंने। देखिए आईबीएम से जितने भी कंप्यूटर हैं, आईबीएम सिस्टम 360, तो आईबीएम सिस्टम 360 इसे प्रथम डिजिटल कंप्यूटर का निर्माण आईबीएम द्वारा, किसके द्वारा किया गया था इसका निर्माण, आईबीएम द्वारा, ठीक है, आईबीएम द्वारा इसका निर्माण किया गया था 1964 में। तो आईबीएम द्वारा इसका निर्माण किया गया था और इसका नाम आईबीएम सिस्टम 360 दिया गया था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। डिजिटल कंप्यूटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो डिजिटल कंप्यूटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? देखिए डिजिटल कंप्यूटर जो होता है वो आपका गणना के सिद्धांत पर कार्य करता है। किस सिद्धांत पर कार्य करता है? गणना के सिद्धांत पर कार्य करता है, क्योंकि आपका ये सभी प्रकार की सूचनाओं को यानी कि बाइनरी पद्धति में, ठीक है, बाइनरी पद्धति में जिसे बोलते हैं द्वैधारी पद्धति में आप बदल कर अपना कार्य करता है और ये बहुत अधिक क्षमता से कार्य करता है, ठीक है, और इसमें किसी भी प्रकार की संक्रिया इसमें की जा सकती है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कैलकुलेटर किस प्रकार की कंप्यूटर कार्य पद्धति पर कार्य करता है? तो कैलकुलेटर किस प्रकार के कंप्यूटर कार्य पद्धति पर कार्य करता है? तो कैलकुलेटर की यहाँ पे अगर बात करें तो कैलकुलेटर आपका डिजिटल कंप्यूटर पद्धति पर कार्य करता है और ये आपका यूपी ट्रिपल एस सी के फॉरेस्ट गार्ड में क्वेश्चन पूछा भी गया है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रीय सुरक्षा के हवाई यातायात और रेडार को नियंत्रित करने के लिए किस प्रकार के कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है? तो राष्ट्रीय सुरक्षा के हवाई यातायात और रेडार को नियंत्रित करने के लिए जो प्रयोग किया जाता है वो हाइब्रिड कंप्यूटर का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, क्योंकि ये कंप्यूटर एनालॉग और डिजिटल कंप्यूटर का मिला-जुला रूप होता है। ये जो कंप्यूटर होता है आपका एनालॉग कंप्यूटर, एनालॉग, एनालॉग और डिजिटल कंप्यूटर का मिला-जुला रूप, डिजिटल कंप्यूटर, डिजिटल कंप्यूटर का मिला-जुला रूप होता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। किसी संकर कंप्यूटर में निम्न में से किन विशेषताओं का समन्वय होता है? तो किसी संकर कंप्यूटर में निम्न में से किन विशेषताओं का समन्वय होता है? तो यहाँ पर अगर बात करें, देखिए यहाँ पे तो वे कंप्यूटर जिनमें एनालॉग और डिजिटल कंप्यूटर दोनों के गुण ही क्या होते हैं, संकर कहलाते हैं। तो यहाँ पर अगर बात करें तो अनुरूप और अंकीय कंप्यूटरों का, जिन्हें यानी कि जिसमें आपका डिजिटल और एनालॉग होते हैं, तो दोनों संकर कंप्यूटर कहलाते हैं। इनमें इनपुट एनालॉग के रूप में होता है, ठीक है, और परंतु प्रोसेसिंग जो होती है वो डिजिटल के रूप में होती है। तो इनमें एनालॉग से डिजिटल कन्वर्टर और डिजिटल से एनालॉग कन्वर्टर का उपयोग किया जाता है इन कंप्यूटरों में। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अनेक घरेलू उपकरणों में निर्मित छोटे और सस्ते कंप्यूटर किस प्रकार के होते हैं? तो अनेक घरेलू उपकरणों में निर्मित छोटे और सस्ते कंप्यूटर किस प्रकार के होते हैं? तो ये जो कंप्यूटर होते हैं, अगर इनकी बात की जाए तो ये आपके <clears throat> देखिए तो घरेलू और छोटे कंप्यूटर जैसे आपके तो सस्ते कंप्यूटर जैसे आपके वॉशिंग मशीन, डिस्कवर आदि में हाइब्रिड कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है और ये इलेक्ट्रिक और फिजिकल रूप में दोनों में साथ साथ काम करते हैं। तो इनमें से आपका कोई सा नहीं है, ठीक है, इनमें से आपका कोई सा नहीं है, क्योंकि घरेलू उपकरणों में जो निर्मित होते हैं, घरेलू उपकरणों में निर्मित, तो घरेलू उपकरणों में लगाए जाते हैं वो, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कार में लगा हुआ गति मापक यंत्र निरूपित करता है। तो कार में जो लगा हुआ मापक यंत्र है वो क्या निरूपित करता है? तो कार में लगा हुआ मापक यंत्र आपका एनालॉग कंप्यूटर होता है, ठीक है। किसका उदाहरण आपका एनालॉग कंप्यूटर का, जो आपका विद्युत एनालॉग रूप का प्रयोग करता है और उसकी गति धीमी होती है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा computer analogue output digital form में परिवर्तित करने के लिए मुख्यतः समृद्ध है? तो कौन सा कंप्यूटर है? तो देखिए ये जो कंप्यूटर होते हैं, कंप्यूटर एनालॉग आउटपुट को डिजिटल फॉर्म में जो परिवर्तित करता है, अगर इसकी बात करूं तो ये आपका जो कंप्यूटर होता है वो आपका एनालॉग कंप्यूटर होता है। कौन सा होता है आपका? एनालॉग कंप्यूटर एनालॉग आउटपुट को डिजिटल फॉर्म में परिवर्तित करने का कार्य करता है। अगला क्वेश्चन है, मेमोरी आकार और प्रदर्शन के आधार पर किस प्रकार के कंप्यूटर को बिग आयरन के रूप में जाना जाता है? तो मेमोरी आकार और प्रदर्शन के आधार पर किस प्रकार के कंप्यूटर को बिग आयरन के रूप में जाना जाता है? तो किस कंप्यूटर को जाना जाता है? यहाँ पर अगर बात करें तो ये होता है आपका मेन फ्रेम कंप्यूटर। ठीक है, तो मेन फ्रेम कंप्यूटर महत्वपूर्ण कारणों के लिए जनगणना, उपभोग, उपभोक्ता के आंकड़े, एंटरप्राइज संसाधन, लेन देन जैसे ठोक डेटा को प्रोसेसिंग का कार्य करता है और इस कंप्यूटर को बिग आयरन कंप्यूटर के रूप में जाना जाता है। तो कौन सा होता है आपका? मेन फ्रेम कंप्यूटर। अगला क्वेश्चन है, सबसे पहला मिनी कंप्यूटर। तो सबसे पहला जो मिनी कंप्यूटर था, अगर उसकी बात करें तो सबसे पहला मिनी कंप्यूटर आपका पी डी पी आठ था। ठीक है, और ये आपका डिजिटल इक्विपमेंट कॉरपोरेशन द्वारा निर्मित किया गया था। और ये इसकी अगर बात करूँ यहाँ पर तो ये आपका उन्नीस सौ अट्ठावन में निर्मित हुआ था। ठीक है, उन्नीस सौ अट्ठावन में निर्मित हुआ था और ये पहला सफल व्यावसायिक मिनी कंप्यूटर था आपका। और इसका निर्माण की अगर बात करें तो निर्माण जो किया था आपका डिजिटल इक्विपमेंट कॉरपोरेशन ने। तो यहाँ पर इसको भी नोट कर लेना, डिजिटल इक्विपमेंट इक्विपमेंट कॉरपोरेशन द्वारा। ठीक है, तो इसको भी यहाँ पर नोट करना है क्योंकि ये भी आपका पूछ लेता है। उसके बाद आगे बात करें, माइक्रो कंप्यूटर हार्डवेयर में फिजिकल इक्विपमेंट की तीन बेसिक कैटेगरी होती है। तो माइक्रो कंप्यूटर में हार्डवेयर में फिजिकल इक्विपमेंट की तीन बेसिक कैटेगरी होती हैं। कौन-कौन सी होती हैं? तो यहाँ पर अगर बात करें तो देखिए, तो इसमें जो तीन कैटेगरी होती हैं तो वो होती हैं आपकी system unit, input output, secondary storage. तो ये तीनों इसमें आपकी होती हैं। ठीक है, देखिए माइक्रो कंप्यूटर की अगर बात करूं, माइक्रो कंप्यूटर का विकास, तो इसका विकास 1970 में प्रारंभ हुआ था, जो आपका सीपीयू में माइक्रो प्रोसेसर का उपयोग किया जाता था। माइक्रो प्रोसेसर हार्डवेयर में फिजिकल इक्विपमेंट की तीन बेसिक स्टोरेज थी आपकी, system unit, system unit, input output unit और सेकेंडरी स्टोरेज। तो इनका प्रयोग इसमें किया जाता था। तो इसका उपयोग घरों में, मनोरंजन, चिकित्सा में आदि में आजकल किया जाता है।
चलिए अगला क्वेश्चन है, किस प्रकार के कंप्यूटर का सर्वाधिक प्रयोग किया जाता है? तो किस प्रकार के कंप्यूटर का प्रयोग सर्वाधिक किया जाता है? तो इस समय अगर बात करें तो माइक्रो कंप्यूटर का सर्वाधिक प्रयोग किया जाता है, क्योंकि माइक्रो कंप्यूटर का आकार अन्य कंप्यूटरों की तुलना में छोटा होता है। अगला क्वेश्चन है, डेस्कटॉप कंप्यूटर, लैपटॉप, टैबलेट और स्मार्टफोन इनमें से किसके विभिन्न प्रकार हैं? तो ये किसके प्रकार हैं? यहाँ पर अगर बात करें तो ये सभी जो प्रकार हैं वो माइक्रो कंप्यूटर के प्रकार हैं। ठीक है, किसके प्रकार हैं? माइक्रो कंप्यूटर के एक प्रकार हैं। इसमें आपका सीपीयू जो होता है, इसमें आपका सीपीयू माइक सीपीयू के रूप में माइक्रो प्रोसेसर का प्रयोग किया जाता है। सीपीयू के रूप में माइक्रो प्रोसेसर का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो इस चीज़ को यहाँ पर नोट कर लेना, माइक्रो प्रोसेसर का प्रयोग इसमें किया जाता है सीपीयू के रूप में। ठीक है, सीपीयू के रूप में माइक्रो प्रोसेसर का प्रयोग इसमें किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन पोर्टेबल तथा थोड़े में आसान है? तो निम्नलिखित में से कौन पोर्टेबल और आपका ढोने में आसान है? तो यहाँ पर अगर बात करें तो इनमें से कौन सा आसान है? तो देखिए सबसे आसान होता है आपका लैपटॉप। ठीक है, क्योंकि लैपटॉप और टैबलेट, लैपटॉप और आपका टैबलेट, तो टैबलेट दोनों को पोर्टेबिलिटी और मोबिलिटी के फीचर प्रदान करने में सदैव मदद करते हैं। लैपटॉप एक प्रकार का कंप्यूटर है जिसे हम नोटबुक कंप्यूटर भी कहते हैं, और एक battery AC powered personal computer होता है जो आपका किसी छोटे साइज का होता है और इसे आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जा सकते हैं। सर्वप्रथम जो कंप्यूटर का आविष्कार किया था किसने किया था? चार्ल्स बेबेज ने। ठीक है, तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन विश्व का पहला लैपटॉप कंप्यूटर बाजार में लाया था? तो कौन था जो विश्व का लैपटॉप कंप्यूटर सबसे पहले बाजार में लाया था? तो ये था आपका इप्सन। ठीक है, कौन था? विश्व का पहला लैपटॉप कंप्यूटर को इप्सन ने बाजार में उतारा था। ठीक है, और इसका जो नाम था पहले कंप्यूटर का, उसका नाम था E P S N H X बीस के नाम से। ठीक है, तो यहाँ पर नोट कर लेना, E P S N, E P S N, ठीक है, E P S N H X, H X बीस के नाम से इन्होंने बाजार में उतारा था। कब लाए थे? उन्नीस सौ इक्यासी में। ठीक है, और ये अड़सठ कीबोर्ड वाला रिचुअल निकल बैट कैडियम बैटरी से युक्त था। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
माईलैप सबसे कम कीमत, तो माईलैप सबसे कम कीमत का एक लैपटॉप है जिसे बाजार में उतारा गया था। तो माई लैप सबसे कम कीमत का एक लैपटॉप है जिसे बाजार में उतारा गया था, किसके द्वारा उतारा गया था? तो ये था आपका एच सी एल द्वारा, एच सी एल द्वारा बाजार में उतारा गया था। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक सुभद्रा पोर्टेबल निजी कंप्यूटर जो आपकी गोद में रखने लायक छोटा सा होता है तो क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है आपका नोटबुक कंप्यूटर। ठीक है, तो इसे बोलते हैं हम नोटवर्क नोटबुक कंप्यूटर, क्योंकि इसको कहीं भी आसानी से ले आ सकते हैं और ये आपका वायरलेस नेटवर्क इंटरनेट का उपयोग करते हैं, कहीं से भी इसका कहीं पे भी इसका उपयोग कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। लैपटॉप और प्लैमटॉप किस संदर्भ में प्रयुक्त किए जाते हैं? तो लैपटॉप और प्लैमटॉप की अगर बात करें तो ये कंप्यूटर की श्रेणी में ही आते हैं। ठीक है, तो ये कंप्यूटर के प्रकार हैं और कंप्यूटर का लघु संस्करण है लैपटॉप, और प्लैमटॉप एक हेड होल्ड कंप्यूटर है जो आपके छोटे आकार होते हैं, इनमें पेन इनपुट कीबोर्ड का उपयोग कार्य करता है। ठीक है, निम्नलिखित में से किसके बारे में विश्व का सबसे सस्ता टैबलेट पीसी होने का दावा किया गया है? तो यहाँ पे अगर बात करें निम्न से किसमें सबसे विश्व का सबसे सस्ता, तो ये था आपका आकाश। ठीक है, तो आकाश टैबलेट पीसी को विश्व का सबसे सस्ता होने का दावा किया गया क्योंकि भारत को आकाश की हैदराबाद स्थित डेटावेट कंपनी द्वारा बनाया गया था। तो ये किसमें बनाया गया था? भारत, भारत में। ठीक है, भारत में डेटा विंड कंपनी द्वारा, भारत में डेटा विंड कंपनी द्वारा, डेटा विंड कंपनी द्वारा। ठीक है, डेटा विंड कंपनी द्वारा, और ये कंपनी कहाँ आपकी? हैदराबाद में। ठीक है, चलिए उसके बाद आगे बात करते हैं। शब्द पीसी का अर्थ है, तो शब्द पीसी का जो अर्थ होता है तो ये होता है आपका पर्सनल कंप्यूटर। पीसी के फुल फॉर्म होती है आपका पर्सनल कंप्यूटर। तो पर्सनल कंप्यूटर को डेस्कटॉप कंप्यूटर भी कहते हैं। ठीक है, और ये जो होता है आपका पीसी, ये आपका एक माइक्रो कंप्यूटर होता है। ठीक है, कैसा होता है? माइक्रो कंप्यूटर आपका होता है। ठीक है, और ये आपका माइक्रो कंप्यूटर होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा पर्सनल कंप्यूटर का एक भाग नहीं है? तो पर्सनल कंप्यूटर का कौन सा इसमें भाग नहीं है? देखिए पर्सनल कंप्यूटर में आपका <clears throat> पर्सनल कंप्यूटर को डेस्कटॉप कंप्यूटर कहते हैं, और इसके जो प्रमुख भाग हैं वो आपका सीपीयू, रैम और रोम है। ठीक है, यूएसबी क्या होता है? तो यूएसबी क्या होता है आपका? यूनिवर्सल बस। तो universal serial bus, universal serial bus computer के उपकरणों का मध्य संचार को स्थापित करता है। तो ये इसका मुख्य भाग नहीं है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, शब्द पी सी एक्स टी का आशय है। तो शब्द पी सी एक्स टी का जो आशय है वो क्या है, तो इसकी यहाँ पर बात करूँ, देखिए पी सी एक्स टी, तो पी सी का मतलब है कि personal computer extend technology I B M P C का एक संस्करण है। ठीक है, तो ये क्या है आपका पर्सनल कंप्यूटर एक्सटेंड टेक्नोलॉजी है। और ये आई बी एम इसको कौन निर्माण करता है, तो इसको आई बी एम द्वारा, आई बी एम द्वारा निर्माण करने वाली एक अमेरिकन कंपनी द्वारा किया गया है। वो पर्सनल कंप्यूटर में इसका सर्वाधिक रोल रहता है। ठीक है, तो आई बी एम द्वारा निर्मित है ये, आई बी एम द्वारा इसका निर्माण किया गया है। चलिए अगला, आई बी एम का पूरा नाम। तो आई बी एम का जो पूरा नाम है अगर इसकी बात करें तो आई बी एम का पूरा नाम होता है इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। ठीक है, तो आई बी एम का पूरा नाम इंटरनेशनल, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन है और आई बी एम कंप्यूटर निर्माण करने वाली एक अमेरिकन कंपनी है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या कंप्यूटर वर्गीकरण का एक प्रकार नहीं है? तो इनमें से कौन सा कंप्यूटर का एक वर्गीकरण प्रकार नहीं है? देखिए यहाँ पे अगर बात करूँ, डिजिटल कंप्यूटर होता है, एनालॉग कंप्यूटर होता है, हाइब्रिड कंप्यूटर होता है, लेकिन इलेक्ट्रिकल कंप्यूटर नहीं होता है। ठीक है, जबकि इलेक्ट्रिकल कंप्यूटर नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस कंपनी ने कुछ समय पहले एक टेराबाइट हार्ड ड्राइव क्षमता वाले भारत के पहले निजी कंप्यूटर को परिवर्तित करने की घोषणा करी थी? तो किसने करी थी? ये थी आपकी एच सी एल इन्फो सिस्टम। ठीक है, तो एक टेराबाइट हार्ड वाले क्षमता वाले भारत के पहले निजी कंप्यूटर को परिवर्तित करने की घोषणा एच सी एल इन्फो सिस्टम ने करी थी। अगला क्वेश्चन है, मैक एक प्रकार का पर्सनल कंप्यूटर है जिसे बनाया गया था। तो मैक किसके द्वारा बनाया गया? तो मैक की बात करूं तो मैक कंप्यूटर जो था वो एप्पल के द्वारा बनाया गया था। ठीक है, तो यहाँ पर मैक आई बी एम द्वारा बनाए गए पहले सामान्य लागत के, देखिए यहाँ पे तो मैक कंप्यूटर को पर्सनल कंप्यूटर कहा जाता है, ये माइक्रो प्रोसेसर संबंधित होता है। और मैक एप्पल द्वारा विकसित किया गया पहला कंप्यूटर था जिसे आपका मैक को जो बनाया गया था उन्नीस सौ चौरासी में। ठीक है, तो मैक को उन्नीस सौ चौरासी में बनाया गया था। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा एक प्रकार का पर्सनल कंप्यूटर नहीं है? तो इनमें से कौन सा एक प्रकार का पर्सनल कंप्यूटर नहीं है? तो कौन सा नहीं है? तो यहाँ पे अगर बात करें तो देखिए डेस्कटॉप कंप्यूटर होता है, पामटॉप कंप्यूटर होता है और लैपटॉप भी कंप्यूटर होता है। ठीक है, लेकिन यहाँ पे अगर बात करें main frame computer, main frame computer क्या होता है? देखिए मेन फ्रेम कंप्यूटर वो होते हैं जिनका प्रयोग बड़े पैमाने पर प्रसंस्करण और डेटा भंडारण में किया जाता है। तो इस कंप्यूटर के साथ साथ कई उपकरण लगे होते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को यहाँ पर ध्यान कर लेना। वह कंप्यूटर जो किसी नेटवर्क पर अन्य कंप्यूटरों को संसाधन प्रदान करता है उसे निम्न में से किस नाम से जाना जाता है? तो वह कंप्यूटर क्या होता है? देखिए तो वो होता है आपका सर्वर। तो वह कंप्यूटर सर्वर क्या होता है? एक प्रकार का कंप्यूटर सेवा है जो किसी नेटवर्क पर उपस्थित अन्य कंप्यूटरों को संसाधन प्रदान करता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, वह कंप्यूटर जो किसी अन्य नेटवर्क पर अन्य कंप्यूटरों को कंप्यूटर संसाधन प्रदान करता है तो उसे किस नाम से जाना जाता है? तो उसे कहते हैं हम सर्वर, ठीक है। तो आज के टॉपिक में इतना ही। कल इसमें जो क्वेश्चन और बचे हैं इस टॉपिक से तो मैं यहाँ पर आपको सारे करा दूंगा। तो मिलते हैं कल इसमें आगे क्वेश्चनों के साथ, जब तक के लिए धन्यवाद।